Hello my friends, welcome back to YouTube channel. You are watching G S fifteen R. So bike देख के आप समझ गए होंगे आज हम इस बाइक का करने वाले हैं full review. और ये बाइक लगभग तीस हज़ार किलोमीटर के आसपास चल चुकी है। तो इस बाइक की कंडीशन आप देख सकते हैं। सो हम बात करेंगे इस बाइक के प्राइस के बारे में, इसमें क्या क्या फीचर आते हैं। ये है इसका पुराने वाला वर्जन, क्योंकि जो नया वर्जन आता है उसमें यहाँ पे आपको एल ई डी का ट्रीटमेंट देखने को मिल जाता है। थोड़ी सी जो लाइट है वो उन्होंने इसकी पतली कर दी है, बाकी लगभग सेम है। इंजन के बारे में बात करेंगे और मुझे इसमें क्या क्या कमी दिखाई दी, सो उसके बारे में बात करेंगे। और अभी मैं इस वीडियो को शूट करने के लिए आया हूँ अपने थोड़े से खेत के ऊपर। आप देख सकते हैं ये रही बाइक, क्योंकि थोड़ा सा दूर आना पड़ता है, घर पर थोड़ा सा साउंड वगैरह होती है तो वहाँ पे अच्छे से वीडियो शूट नहीं कर पाते। सो हम लोग इतना एफर्ट करें तो प्लीज़ आप भी ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिएगा एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इसका मीटर दिखा देता हूँ कितनी चल चुकी है। सो लगभग ये चल चुकी है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। सो मैंने आपको बोला था थर्टी थाउजेंड, सो उस हिसाब से ठीक है। इस बाइक में आपको जो है मतलब एक सौ पचपन सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे लिखा है एस एफ। और इंजन के हिसाब से मुझे कोई इसमें कोई ख़ास दिक्कत नहीं दिखाई दी, इंजन इसका काफ़ी ठीक है। हाँ, अगर आप आर वन फाइव के साथ इसका कंपैरिजन करते हैं तो उसके अंदर पावर थोड़ी ज़्यादा देखने को मिल जाती है। इसके अंदर थोड़ी सी पावर कम है, लगभग फिफ्टीन बी एच पी के आसपास है और उसमें एटीन बी एच पी होती है। सो ये एक पॉइंट है। और इसमें कितना आ जाता है इंजन, यहाँ पे लिखा है eight fifty M L, so लगभग वन लीटर से कम ही आता है। सो उस हिसाब से ठीक है। और इसके अंदर जो टेक्नोलॉजी उन्होंने यूज़ की है सुजुकी इको परफॉर्मेंस, उस हिसाब से भी ठीक है। अब बात कर ले टायर साइज़ की, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है पीछे वाला जो टायर है वन फोर्टी सिक्सटी सेक्शन का आर सेवनटीन टायर, और ये रेडियल टायर है एम आर एफ की तरफ से, जो कि रेव्स का आता है। के टी एम में आपको दिखाई देता है लगभग वन फिफ्टी का, और आगे है हंड्रेड एट्टी एंड सेवनटीन, और ये भी सेम कंपनी से आता है एम आर एफ। और ये भी एक अच्छा टायर है, इसके ऊपर लिखा है जैपर, पीछे रेडियल है। और इसमें आप देख सकते हैं फ्रंट में आपको ए बी एस की फैसिलिटी देखने को मिल जाती है और अच्छा है, बाइब्रा का ए बी एस है। सो मेन सबसे पहले बात करते हैं इस बाइक के अंदर क्या क्या आपको प्लस पॉइंट देखने को मिल जाते हैं। एक सौ पचपन के हिसाब से इस बाइक के अंदर पावर काफ़ी अच्छी है एंड इसका पिकअप भी अच्छा है। माइलेज भी इसका लगभग फोर्टी से फोर्टी फोर के आसपास आपको मिल जाएगा अगर आप सही चलाते हैं तो। और इसके अंदर जो सबसे अच्छा है, सीट इसकी काफ़ी अच्छी है, आप दो भी बैठ सकते हैं। और छोटे डिस्टेंस के लिए मतलब आप कहीं एक दो किलोमीटर के लिए जा रहे हो तो तीन भी बैठ के जा सकते हैं। बट मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप तीन बैठे, बट इमरजेंसी के लिए कोई छोटा बच्चा है और कहीं आप आपको स्कूल वगैरह में ड्रॉप करना है तो आप कर सकते हो, वरना आप दो ही चाहिए। और अब तो गवर्नमेंट ने बोल दिया कि दो बंदे भी जाएंगे तो हेलमेट लगाएंगे, तो उस हिसाब से जो है आपको ध्यान रखना चाहिए। अगर दो से ज़्यादा बंदे हों तो प्लीज़ बाइक का यूज़ ना करें। और इसके अंदर मुझे कोई ख़ास कमी तो नहीं लगी। हाँ, आप थोड़ा सा बोल सकते हैं इसका इंजन जितना रिफाइन होना चाहिए तो मुझे उतना रिफाइनमेंट नहीं लगा, थोड़ा सा वाइब्रेशन करती है ये बाइक। और एग्जॉस्ट की बात कर लेते हैं, एग्जॉस्ट भी इसके अंदर डबल बैरल एग्जॉस्ट है, एग्जॉस्ट ठीक है नो डाउट। ब्रेकिंग भी बहुत अच्छी है इस बाइक की। प्राइस के हिसाब से अभी ये लगभग एक चालीस एक पचास के आसपास आती है।
और उसमें जो है इसमें जो लाइट चेंज हो गई है, बाकी लगभग सेम है। अब मैं थोड़ा सा इसमें बता देता हूँ, इसमें अभी एक कमी आ गई थी कि जो इसकी लाइट है ना इंजन की, ये लपझप कर रही थी। अगर मेरे पास वो वीडियो होगी तो मैं वो भी अटैच कर दूँगा। तब ये स्टार्ट नहीं हो रही थी, तो अब हम मैकेनिक के पास गए, क्योंकि शोरूम में जाते तो ज़्यादा पैसे लग जाते, तो उसने क्या किया, इसको अपडेट कर दिया और ये तब से सही काम कर रही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है और अच्छी है। बाइक की जो स्पीड है, लगभग मैंने टॉप स्पीड चलाया हुआ ऐसे approximately one twenty plus, maybe one thirty से थोड़ा सा नीचे, और मे बी वन थर्टी, उससे ऊपर नहीं जाती बाइक। उस हिसाब से नो डाउट बहुत अच्छी है। सो, अगर आपको एक सौ पचास सीसी का आपका बजट है और एक आपको फेयरिंग वाली बाइक चाहिए, then you are good to go. और इसका जो मतलब प्राइस भी काफ़ी कम है, क्योंकि इसी कंपैरिजन में आती है फिर आर वन फाइव, उसका प्राइस बहुत ज़्यादा है। और अभी जो we four आई है उसका प्राइस तो लगभग आप बोल सकते हैं दो लाख के आसपास हो चुका है, तो वो भी ओवर हो चुकी है बजट से बाहर। एक सौ पचास सीसी में काफ़ी अच्छी बाइक है, इसको सिर्फ टक्कर दे सकती है आपकी जो आती है अपाचे वन सिक्सटी, वो इसको टक्कर दे देगी। उसका अंदर भी काफ़ी पावर है, लगभग eighteen B H P seventeen point कुछ वो जनरेट करती है, तो उस हिसाब से वो उसके अंदर पावर ज़्यादा है। बट वैसे लुकिंग के हिसाब से ये बाइक बढ़िया है। हाँ, इतना मैं कह सकता हूँ, अगर कोई भी बंदा इसको लेगा तो वो बिल्कुल भी निराश नहीं होने वाला है। हाँ, अगर आपको एक अच्छी बाइक चाहिए और आपको चाहिए कि मतलब वो बाइक आपके लगभग दो लाख चालीस हज़ार की रेंज में सबसे अच्छी बाइक हो, उसके अंदर पिकअप अच्छा हो, सब चीज़ अच्छी हो, सीट अच्छी हो, then you should go for Gixxer two fifty. उसके अंदर भी मतलब पावर बहुत ज़्यादा है, छब्बीस B H P, के टी एम में जो पच्चीस बी एच पी आती है, और वो के टी एम को आराम से जो है मतलब पीछे कर देगी। उसकी जो टॉप स्पीड है one fifty two kilometre per hour है, जो कि के टी एम की होती है अप्रोक्सीमेटली वन फोर्टी के आसपास, क्योंकि उसके बाद उसका जो कट मार जाती है, तो उस हिसाब से वो बाइक अच्छी है। हालांकि वो मार्केट में थोड़ा सा आपको कम देखने को मिलती है, बट मेरे हिसाब से अगर आपको टू फिफ्टी सीसी में जाना है और रेंज आपकी वो है दो लाख प्लस, सो आप इसका ढाई सौ वाला वर्जन लीजिए। अगर आप थोड़ा मोटो ब्लॉगिंग करते हैं और आपको थोड़ा सा मज़े लेने का शौक है, आप फन टू राइड करते हैं, ठीक है ना। अदरवाइज़ एक सौ पचास आपके लिए काफ़ी अच्छी है। और उसके अंदर डुअल चैनल ए बी एस देखने को मिल जाता है, उसके अंदर सिक्स गियर है, इसके अंदर फाइव गियर है, तो उस हिसाब से ठीक है। मैं पहले उसको ही लेना चाहता था, बट फिर बाद में ये ली थी हमने, सो मुझे कोई रिग्रेट नहीं है, अच्छी बाइक है। और जब आप रेस देते तो ये प्रॉपर रिस्पॉन्स करती है। और अभी मैं आपको इसका एग्जॉस्ट सुना देता हूँ कैसा है इसका एग्जॉस्ट। सो सबसे पहले मैं इसको न्यूट्रल कर लेता हूँ, क्योंकि ये थोड़ा पुराना वर्जन है तो इसके अंदर इंजन कट ऑफ तो है नहीं। सो अभी मैं आपको इसका इंजन सुना देता हूँ। सो एग्जॉस्ट का काफ़ी बेस ही है, इसके अंदर काफ़ी बेस है, अच्छा है नो डाउट, मुझे काफ़ी अच्छी लगी बाइक। ओनली थोड़ा सा जो रिक्वायरमेंट है इसके अंदर जो है आज के हिसाब से एक गियर कम है और थोड़ी सी पावर इसको इंक्रीज़ कर दे, लगभग इसको पहुँचा दे एटीन बी एच पी के आसपास, then ये बाइक एकदम परफेक्ट हो जाएगी।
बस मुझे इसके अंदर जो है यही कुछ कमी दिखाई देती है, बाकी तो कुछ नहीं। बाकी ये बाइक बहुत अच्छी है, बहुत ही अच्छी बनाई कंपनी ने, अभी तक हमें कोई ज़्यादा इशू नहीं आया। चैन सेट अभी तक इसका पुराने वाला चल रहा है, टायर भी अभी तक इसका जो है इसके साथ आता है वही है, आगे वाला और पीछे वाला कोई चेंज नहीं हुआ है अभी तक। और मुझे लगता है शायद एक आध पंचर हुआ होगा। बाकी अभी थोड़ा सा इसकी आवाज़ आ रही है चैन से, अभी देखते हैं। मैंने आज इसमें जो ऑयलिंग की थी, सो देखेंगे कुछ फ़र्क लगता है तो ठीक है, अदरवाइज़ चेंज कराना पड़ेगा, वरना अभी तक इसके अंदर कुछ भी चेंज नहीं हुआ कंपनी से, कोई इसमें एक्स्ट्रा पैसा नहीं लगाया। और सर्विसिंग भी इसकी लगभग बारह सौ पंद्रह सौ तक हो जाती है अगर आप सर्विस सेंटर पर कराते हैं तो।
No doubt.
अच्छी बाइक है। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आज की हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching, nice to see you all. Jai Hind, Vande Mataram. Keep loving and keep supporting.